अस्सलामुअलैकुम। तो आज मैं बना रही हूँ Keeme Ka SalanTasty। तो कीमे के सालन के लिए मैंने कीमे को पहले से बॉईल कर दी थी, जिसमें मैंने सिर्फ नमक, प्याज एक काट के और पानी डाल के इसको मैंने बॉईल कर दी। उसके मसाले के लिए लेंगे लहसुन, अदरक, मिर्ची, आप अपने टेस्ट के हिसाब से लीजिए, और धनिया पत्ते लेंगे। हरे मसाले में यही रहेगा। और गरम मसाले में लेंगे ज़ीरा, काली मिर्च, बड़ी इलायची, छोटी इलायची, दालचीनी और ये है हमारा चक्री फूल, थोड़ा सा ये ले लेंगे। इन सबको मैं अच्छे से पीस लूँगी। ये जब तक ये पीस के मैं रखूँगी, उसके बाद मैंने मसाला मैंने पीस ली हूँ। उसके बाद एक डेगचा हम गरम करेंगे। उसके अंदर मैंने तेल डाली हूँ। तेल मैंने हाफ़ कप तेल डाली हूँ इसमें। तेल लाल हो जाने के बाद इसमें हम डालेंगे कड़ी पत्ता और अपना तेज़ पत्ता। ये दोनों डाल के इसको 10 सेकंड के लिए अच्छे से भून लेंगे। जब 10 सेकंड हमारा हो जाएगा भून के, तो मैंने एक मीडियम साइज़ की प्याज काटी थी छोटी-छोटी, उसको डाल देंगे और डाल के इसको भी अच्छे से भूनेंगे। इसको थोड़ा लाइट ब्राउन होने तक का भूनेंगे प्याज को। तो प्याज देखिए हमारी लाइट ब्राउन हो गई है। तो जो मैंने मसाला पीस के रखी थी, मैं वो मसाला पूरा पिसा हुआ डाल दूँगी इसमें। और कुछ पाउडर मसाले डालेंगे इसमें। तो पाउडर मसाले में है धनिया पाउडर, लाल मिर्ची पाउडर और हल्दी पाउडर, इसको डाल देंगे इसमें। और जो मसाले हमने मसाला पीसे थे जिसमें, वो मसाला अच्छे से धोकर वो भी डाल देंगे इसमें और इसको अच्छा भूनेंगे। तो इसको मैं कुछ 2 मिनट तक का भुनी थी। भूनने के बाद फिर मैं इसमें मीडियम साइज़ के मैंने 2 छोटे-छोटे टमाटर काट के मैंने वो डाली हूँ इसके अंदर। तो अगर आपके पास टमाटर बड़े साइज़ का है तो आप एक ही डालें, नहीं तो 2 टमाटर डालें इसमें। और मैंने ये आलू छोटा-छोटा काट के वो भी डाल दी इसमें, क्योंकि कीमा हमने बॉईल करके रखे थे, इस वजह से आलू हम मसाले में डाल देंगे कि मसाले के साथ में वो अच्छे से पक जाए। तो इसको अच्छा भूनेंगे, मसाला अच्छा लाल होने तक के तेल और मसाला अलग हो जाए जब तक इसको अच्छे से भूनेंगे। तो मसाला हमारा जल्दी जल्दी पके, इसके लिए मैं इसमें थोड़ा नमक डालूंगी। तो मैंने कीमा बॉईल करने के टाइम पे भी नमक डाली थी और अभी मसाला भुनने के टाइम भी थोड़ा नमक डाली, तो आप नमक हिसाब से डालिए, आपके टेस्ट के हिसाब से ही डालें नमक। नमक और मिर्ची अपने टेस्ट के हिसाब से डालें। तो ये देखिए मसाला अच्छे से हो गया है भून के। तो अभी जो मैंने कीमा बॉईल करके रखी थी वो कीमा मैं डाल दूँगी। तो कीमे में पानी था मेरे, तो इस वजह से मैं पानी अलग से नहीं डाल रही हूँ इसके अंदर। मैं इसी में उसको पकाऊंगी कि आलू अच्छे से गल जाए, क्योंकि आलू हमारा गला हुआ नहीं है, तो इसकी वजह से आलू अच्छे से गल जाए। अगर आपको कितना पानी चाहिए आप वो भी अपने हिसाब से लगाए कि आप पतला सालन चाहिए या आपको थिक चाहिए, तो आप उस हिसाब से पानी डालिए। तो मैं तो इसी पानी में इसको पकाऊंगी। अगर मुझे आगे लगा पानी ज़रूरत पड़ी तो फिर मैं इसमें पानी डालूंगी, वरना अगर इसमें हो गया तो मैं इसमें ही पका लूँगी। तो इसको अभी अच्छे से मिक्स करके मैं पकने के लिए रख दूँगी स्लो पे।
और अगर आज़ू बाजू से कुछ आवाज़ आ रही होंगी तो उसके लिए सॉरी। तो ये देखिए, मेरा सालन हो गया। मैंने इसमें कोई पानी नहीं डाली, वही पानी में आलू अच्छे से गल चुका था, पक गया था आलू तो इस वजह से मैंने इसमें पानी नहीं डाली हूँ। थोड़ा धनिया पत्ते डालेंगे और इसको अच्छे से मिक्स कर देंगे। तो आपको मेरी रेसिपी कैसी लगी ज़रूर बताइए। ये खाने में बहुत ही टेस्टी और बहुत ही अच्छी थी और जल्दी पक जाने वाली रेसिपी है। तो आप इसको ट्राई ज़रूर करिए और कमेंट्स करके ज़रूर बताइए कि आपको मेरी रेसिपी कैसी लगी। अच्छे लगे आपको मेरी वीडियो तो लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब ज़रूर करें। अल्लाह हाफिज़।